आज हम बनाएँगे दाल, बड़ी सादी सी दाल बनेगी, लेकिन वैसे बनेगी जैसे हमारे बड़े पहले बनाया करते थे। हमारी नानी बनाती, दादी बनाती थी। खुला पकाकर दाल को बनाया जाता था और दाल इतनी ज़्यादा स्वाद होती थी, कहना ही क्या। और आजकल हम दाल बनाते हैं ना, हमें एसिडिटी हो जाती है। जब से प्रेशर कुकर का आविष्कार हुआ है ना तो दालें बनाने का जो तरीका है हमारा बिल्कुल बदल गया है। तो पहले वाला तरीका आज उस तरीके से हम ऑथेंटिक तरीके से बनाने वाले हैं। इसके लिए मैं ले रही हूँ लाल मसूर की दाल, जो बहुत जल्दी पकती है और खाने में बहुत स्वाद होती है। दाल को पकाएँगे हम थोड़े से उसमें अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को ऐड करने वाले हैं। तो अदरक, लहसुन को आप कूट कर ऐड करेंगे तो स्वाद और बढ़ जाएगा, काट कर भी ऐड कर सकते तो मैं लहसुन, अदरक को कूट रही हूँ। चार पाँच लहसुन की कलियाँ हैं, छोटा सा अदरक का टुकड़ा है और दाल को पकाने वाली हूँ मिट्टी की हांडी में। आपके पास मिट्टी की हांडी नहीं है, आप स्टील के बर्तन में भी इसी तरीके से पका सकते हैं। लेकिन जब हम ऑथेंटिक की बात कर रहे हैं और जब चाहते हैं पुराना स्वाद फिर से ले आएँ तो मिट्टी की हांडी मैंने मंगाई है। बहुत अच्छी प्री सीजन हांडी है, ये टूटेगी नहीं। बस आप जब भी मिट्टी के बर्तन में पकाएँ ना तो उसे हल्के हल्का गर्म किया कीजिए, एकदम से तेज़ आंच पर रखते हैं तो फट जाता है। तो दाल मैंने डाल दी है बर्तन में, मिट्टी के बर्तन में थोड़ा पानी डाल दिया है और अब गैस जलाइए। और आंच को भी मैंने कम रखा है, धीरे धीरे जैसे बर्तन हंडिया गर्म होगी हम आंच को बढ़ा देंगे। अब दाल को पकाते टाइम मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। नानी जब भी जो भी दाल बनाती थी तो वो सरसों का तेल ज़रूर ऐड करती थी, दाल अच्छी मुलायम बनती है, स्वाद अच्छा रहता है। और ये देखिए साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जो मैंने लहसुन अदरक कूट कर रखा है और इसमें थोड़ा सा प्याज, आधा प्याज है, इसे मैंने बारीक काट कर ऐड कर दिया। पहले के लोग जब भी दाल कुछ भी पकाते थे खुला पकाते थे, अंगीठी पे पकाते थे और कच्ची चीज़ें साथ में ऐड कर देते थे। धीरे धीरे चीज़ पकती थी, जो कच्ची चीज़ें जैसे तड़के का सामान कच्चा ऐड करने से स्वाद और बढ़ जाया करता था। हरी मिर्च भी बहुत अच्छा फ्लेवर देती है, तो मैंने साबुती दो डाल दी हैं, इनसे खुशबू आएगी। साथ ही दाल पकाते टाइम इसमें हल्दी डालिए, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए, थोड़ी सी लाल मिर्च अभी डाल रहे हैं, थोड़ी सी हम तड़के में डालेंगे और इसे कर देते हैं मिक्स और दाल में बॉयल आने का इंतज़ार करते हैं। ये देखिए दाल में बॉयल आने लगा है, तो अब ये ड्यूटी होती थी किसी एक की कि दाल में से झाग गिराते रहनी है। दाल में उबाल आ रहा है तो क्या कीजिए, कड़छी लीजिए और झाग गिराइए। ये जो झाग होती है ना, जब से मैंने कहा ना प्रेशर कुकर आ रहा है तो झाग फेंकने का तो सिस्टम बिल्कुल बंद हो गया है। मेरी मम्मी बताती है कि वो उनकी ड्यूटी होती थी, दाल रखी है साथ साथ वो पड़ती रहती थी और वो दाल में से झाग गिराती रहती थी कि ऐसे ये झाग किसी काम की नहीं है, आपने बस इसे गिरा देना है। इस तरह से कड़छी से ऊपर ऊपर से आप झाग इकट्ठी कीजिए और गिरा दीजिए। दाल जब तक बनती रहती है इसमें झाग आती रहती है, तो आप दाल जब तक गलेगी नहीं इसमें झाग आती रहेगी। बस आप यूँ ही बॉयल आए आएगा तो आप इसमें से झाग निकाल कर गिराते रहिए। देखिए दाल पकनी हमारी शुरू हो गई है और काफ़ी हद तक इसके ऊपर से जो ये झाग आ रही है, और ये अभी कच्ची है, जब ये कच्ची रहती है ना तब इसमें से झाग आप निकाल लीजिए, और जब पक रही होती है तब बेशक ज़रूरत नहीं है। ये देखिए अभी मैं कच्ची दाल में से ही झाग जो है निकाल रही हूँ। और अब हमारी ये जो दाल बनेगी स्वाद भी बनेगी और एसिडिटी तो बिल्कुल नहीं करने वाली। लोगों को दाल खा के भी आजकल गैस हो जाती है।
अब हम चूँकि इसमें से दाल में से झाग निकाल रहे हैं तो कुछ पानी भी कम हो रहा है तो इसमें पानी ऐड कीजिए। आप दाल में कितना पानी डाल रहे हैं, खुला पका रहे हैं, आप अंदाजे से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा आपको कितनी गाढ़ी रखनी है। अब ये झाग जो है ना कितनी सारी है और इसको मैं फेंक देती हूँ, अब ये किसी काम की नहीं है। और अब देखिए दाल में फिर से बॉयल आएगा तो हम क्या करेंगे, देखिए कितना अच्छे से हमारी दाल अब गलनी स्टार्ट हो गई है। पहले कच्ची थी और अभी गलनी स्टार्ट हो गई तो अब हम बस अब क्या करेंगे, ढक्कन लगा के इसे रख देंगे पकने के लिए। दाल दस मिनट में पक जाएगी, बहुत जल्दी गलती है दाल। तो मैंने पूरा नहीं ढका है, कई बार बॉयल आके बाहर आ जाती है दाल तो इसे एक तरफ रख देते हैं, तड़के की तैयारी करते हैं। तड़के में हम छोटा सा एक प्याज, थोड़ी हरी मिर्च, थोड़ा लहसुन बारीक कटा हुआ, अदरक बारीक कटा और एक छोटा सा टमाटर ऐड करने वाले हैं बारीक काट कर। तो तड़के के लिए मैंने पैन ले लिया और दाल को मैंने पिछली गैस पर ट्रांसफ़र कर दिया है। जब तक हमारा तड़का पकेगा हमारी दाल बहुत बढ़िया से गल चुकी होगी। अब मैं देसी घी का तड़का लगा रही हूँ। पारंपरिक तौर पर दालों को देसी घी का तड़का लगाया जाता है। अब देखिए तड़के में मैंने हींग और जीरा भी ऐड कर दिया है। हींग जीरा डालिए, लहसुन अदरक प्याज टमाटर डालिए, टमाटर लास्ट में डालने हैं हमने। अब दाल में जो छौंके का स्वाद आता है, जब प्याज अच्छे से भूरे हो जाते हैं ना, कुरकुरे हो जाते हैं, तब तक हमें इन्हें पकाना है, नहीं तो छौंके में स्वाद नहीं आने वाला। तो बस दो मिनट में जो है तड़का हमारा देखिए इतना बढ़िया हो गया। और ये वो स्टेज होती है जब तड़का जल जाता है। बस हमने फटाफट से इसमें डालने टमाटर और बस थोड़ा सा स्टर कीजिए, टमाटर ज़्यादा नहीं पकाने, तेल गर्म है, अच्छे से ये दो मिनट में पक जाएँगे। और इसमें अब हम सीजनिंग ऐड करने वाले हैं, जैसे कि मैं अब इसमें थोड़ी लाल मिर्च ऐड करूँगी, थोड़े से मैं इसमें धनिया पाउडर, दो छोटे चम्मच मैं इसमें धनिया पाउडर यानी कोरिएंडर सीड्स पाउडर ऐड कर रही हूँ। और हल्दी हमने ऐड की हुई है, बस नमक थोड़ा और ऐड कर देते हैं तड़के के लिहाज से। बाद में दाल टेस्ट कीजिएगा, आपको कम ज़्यादा लगे तो आप देख सकते हैं। बस इसे मिक्स करते हैं, बहुत अच्छे से पका लेते हैं। और धनिया भी हम तड़के में ही ऐड कर रहे हैं। जो दाल में जब ऊपर से भी डालते हैं ना धनिया, लेकिन तड़के में जब ऐड कर दो तो मज़ा कई गुना हो जाता है। ट्राई करना फिर बताना। अब इसे मिक्स कीजिए, देखिए हमारा बढ़िया सा तड़का रेडी है और गर्मा गर्म तड़का जा रहा है हमारी दाल की हांडी में। और ये मिट्टी के बर्तन में जो दाल पक रही है ना, कोई नहीं आपके पास नहीं है, आप पतीले में बना लीजिएगा, स्वाद तब भी आएगा, पर थोड़ा सा फ़र्क तो पड़ता है मिट्टी के बर्तन में बनाने से। ये देखिए इस तरीके से अब ये बस ये बहुत ज़रूरी होता है, एक बार तड़का आप डालें फिर दाल को तड़के के पैन में डाल के चला कर वापस डालें। ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी दाल जो है बन गई है। तड़का मिक्स कीजिए और सारा स्वाद जो है इकट्ठा हो जाए तो दो मिनट से ढक्कन लगा के रखिए बस। अगर दाल कच्ची है तो ज़्यादा देर के लिए रख सकते हैं। मैंने दाल जो है गला ली, इसलिए मैं सिर्फ दो मिनट रख रही हूँ। ये देखिए ढक्कन हटाकर देखिए, ये देखिए हमारी दाल जो है बिल्कुल बढ़िया बनकर रेडी है। दाल स्वाद सी सिंपल सादी साधारण दाल वैसे ही बनाई है जैसे कि पहले बनाई जाती थी। और मैंने गैस को देखिए बंद भी कर दिया। गैस बंद है लेकिन ये हंडिया गर्म है, इसी वजह से थोड़ी सी अभी तक कुकिंग हो रही है। ये अभी ये दाल पक चुकी है हमारी। तो देखिए गर्मा गर्म दाल हमारी सिंपल साधारण लाल मसूर की दाल तैयार है। जैसे कि पहले पारंपरिक तौर पर खुला पकाया जाता था वैसे पकाया है और इसका स्वाद जो है कई गुना होने वाला है। आप जो आम दालें बनाते हैं कुकर में, लेकिन आप इस तरह से खुला पका कर बनाएँगे तो आपको खुद ही स्वाद में डिफरेंस पता लगेगा, आपको पुरानी याद आ जाएगी।
तो मैंने तो एक गर्मा गर्म दाल बना ली है और राइस के साथ दाल खाने का अपना ही मज़ा है। दोपहर में अगर सिर्फ और कुछ ना हो, इस तरह से दाल चावल हो तो बस मज़ा ही आ जाता है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये Recipe अच्छी लगी होगी, आप जल्दी बनाएंगे। तो इस, इस उम्मीद के साथ आप मुझे कमेंट करके बताएंगे आपको कैसी लगी। मैं चलती हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।